हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुशील कुमार लाल। आज आप लोगों को Internal Exam के जो शेड्यूल है उसके साथ जो आप लोगों का syllabus है Internal Exam के पर्पज़ से, उसको डिस्कस करने के लिए मैं आज वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहले मैं बता दूँ कि ये जो शेड्यूल है 5 मार्च से Internal Exam शुरू हो रहा है और जैसा नोटिस है ऑड और इवन स्टूडेंट का रोल नंबर के अकॉर्डिंग आना है। और 5 तारीख से जो Internal Exam होगा वो केवल ऑनर्स स्टूडेंट्स का होगा। जनरल स्टूडेंट्स का जो Internal Exam होगा उसके बाद उसका डेट नोटिस कर दिया जाएगा, एडमोडो पे या इसी तरह से क्लास वगैरह का बेस पे नोटिस कर दिया जाएगा। अभी जो 5 तारीख से Internal Exam होगा वो केवल ऑनर्स के स्टूडेंट के लिए होगा। और ये पता होगा तुम लोगों को कि ऑनर्स स्टूडेंट का ऑनर्स का जो पेपर है कोर 1 फाइनेंशियल अकाउंट है जो 5 तारीख को है, कोर 2 बिजनेस लॉ है जो 6 तारीख को है यानी 6 मार्च को है, उसके बाद 7 संडे है, 8 मार्च को जीई पेपर है, जीई यानी अप्लाइड मनी एंड बैंकिंग। और 9 मार्च को तुम्हारा पेपर है एईसीसी, जिसके अंदर हिंदी या तो इंग्लिश, जो हिंदी लिए होंगे उनका हिंदी होगा, जो इंग्लिश लिए हैं उनका इंग्लिश पेपर होगा। आगे बढ़ते हैं हम, सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग यानी कोर 1 जो पेपर है जो 5 मार्च को होने वाली है उसमें क्वेश्चन किस टाइप का रहेगा। तो देखो तुमको क्वेश्चन जो दिया जाएगा वो 3 या 4 क्वेश्चन बोर्ड पे लिखा जाएगा और उसमें से 2 क्वेश्चन तुमको करना होगा। और ये जो क्वेश्चन हम दे रहे हैं इसी क्वेश्चन का पैटर्न का क्वेश्चन तुम्हारे Internal Exam में आएगा। बहुत स्टूडेंट पूछ रहे थे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा कि सब्जेक्टिव, तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन आंसर करना होगा। पहला देखो क्वेश्चन तुम्हारा जैसे डिस्कस किया गया है meaning of hire purchase system. Hire purchase system की meaning, give the journal entry in the books of hire purchaser और हायर सेलर। हायर परचेजर और हायर सेलर के बुक में जर्नल एंट्री, इस टाइप का क्वेश्चन हो सकता है। दूसरे बहुत इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन इंटरनल के लिए है वो है meaning of royalty, give the journal entry in the books of lessee and landlord. Landlord और लेजी के बुक में जर्नल एंट्री क्या होगा उसको तुमको लिख कर दिखाना होगा, बता। तो ये दोनों प्रैक्टिकल टाइप का क्वेश्चन है लेकिन ये थ्योरी में ही क्वेश्चन रहेगा। तीसरा जो क्वेश्चन है difference between hire purchase system and instalment payment system. Hire purchase system and instalment payment system में जो डिफरेंस है वो तुमको डिफाइन करना होगा। चौथा जो इंपॉर्टेंट है define accounting principle and write their significant. तो ये जैसे 4 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है जो हमने नहीं लिखा है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तुम्हारा discuss the rule of Gurnell versus Murray. Gurnell versus Murray rule है जो डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप में तुम्हारा गर्नल वर्सेस मरे की रूल है, उस रूल को भी डिफाइन करने का क्वेश्चन हो सकता है। यानी तुमको तीन क्वेश्चन दी जाएगी Internal Exam के पर्पज से, तीन में से दो क्वेश्चन तुमको करना होगा। ये फाइनेंशियल अकाउंट का सिलेबस था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट तुम्हारा जो आएगा वो है बिजनेस लॉ, यानी core two, C two, core two जो पेपर है वो बिजनेस लॉ है, यानी ऑनर्स टू। बिजनेस लॉ में तुम्हारा क्वेश्चन, जैसे यहाँ देखो हम पांच क्वेश्चन लिखे हैं, तीन क्वेश्चन बोर्ड पे दी जाएगी या तुमको क्वेश्चन दी जाएगी तीन क्वेश्चन, उसमें से दो क्वेश्चन तुमको करना होगा। पहला क्वेश्चन जो तुम्हारे लिए है, what is contract, discuss the essential element of valid contract. Valid contract, contract क्या है और वैलिड कॉन्ट्रैक्ट की जो एसेंशियल एलिमेंट होती है उसको तुमको डिफाइन करना होगा। वैलिड कॉन्ट्रैक्ट का एसेंशियल एलिमेंट आठ है, उसको तुमको डिफाइन करना होगा। उसके बाद जो तुम्हारा टॉपिक आता है, सेकंड क्वेश्चन है, all contract are agreement but all agreement are not contract, comment. ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सारे कॉन्ट्रैक्ट तुम्हारा एग्रीमेंट है बट सभी एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है, उस पर तुमको एक्सप्लेन करना है, कमेंट देना है। एंड थर्ड नंबर जो क्वेश्चन है, discuss the various types of contract, contract की जो वेरियस टाइप्स है उसको डिफाइन करना है। Fourth number, what is agreement, what are its types, agreement क्या है और उसकी टाइप्स क्या हैं। And the last question, what do you understand by competence of contract, party को कॉन्ट्रैक्ट करने की जो कैपेसिटी होती है वो क्या है और एक माइनर के लिए क्या रूल है उसको डिफाइन करने के लिए। तो इस टाइप से तुम्हारा क्वेश्चन है, ये पांच क्वेश्चन है। अब इसमें से तीन क्वेश्चन दी जाएगी जिसमें से दो क्वेश्चन तुम्हारा करना होगा। इसी टाइप का हो सकता है इससे आगे पीछे भी क्वेश्चन रहे, लेकिन जो क्वेश्चन का प्रोसेस है, सिलेबस है, वो मैं तुमसे डिस्कस कर रहा हूँ। एंड the next जो पेपर है तुम्हारा GE applied money and banking, GE generic paper जो है अप्लाइड मनी एंड बैंकिंग, ये तुम्हारा पेपर है। इसमें क्वेश्चन क्या हो सकता है, तो define money, discuss the various types of money. Next define money, discuss the importance. And the next define money, discuss the function of money. Next discuss the meaning of central bank या meaning of bank, explain the function of central bank. देखो ये सारी जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ये तुम्हारे इंटरनल के लिए भी हो जा रहा है, साथ में फाइनल जो एग्जाम होगा उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। And the last, discuss the meaning of inflation, discuss the causes of inflation. Inflation मुद्रास्फीति क्या है, उसकी कारण क्या है, inflation of money, causes of inflation of money. तो ये पांच क्वेश्चन है। अब इसमें से तीन क्वेश्चन मिला तुमको, उसमें से दो क्वेश्चन करना है। तो Internal Exam जैसा क्वेश्चन का पैटर्न था मैंने तुमसे डिस्कस किया। अब हमको लगता है इससे ज़्यादा प्रॉब्लम अब नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन का जो पैटर्न है मैंने तुमसे डिस्कस कर दिया तुम लोगों से। अब उसके बाद इसी टाइप से क्वेश्चन बनाओगे। Okay, thank you.